सो गाइस सबसे पहले हम यहाँ ले लेंगे दही। इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे यहाँ पे। तो इसे मैं अच्छे से फेंट लेती हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे बेसन। बेसन अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ मैंने अपना बेसन डाल लिया है और इसे भी अच्छे से इसके साथ मिक्सअप कर लिया है और थोड़ा पानी डाल के लें कि हमने कितनी अपनी लस्सी अपनी क्वांटिटी कड़ी की रखनी है, उतना मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी और इसे भी ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से अच्छे से। सो गाइज़ ये रेडी है एंड इसे थोड़ा सा और थिक बनाते हैं तो मैंने इसमें थोड़ा सा और बेसन डाला और इसे भी ग्राइंड कर लिया है यहाँ पे। एंड ये ज़्यादा पतला ना हो और ना ज़्यादा गाढ़ा हो तो ये रेडी है गाइस। अब इसके लिए हम कर लेंगे तड़के की तैयारी। यहाँ मैंने लिया है टमाटर, प्याज, लहसुन, मिर्च। इसको हम काट लेंगे सबसे पहले। तो या गाइस इसे कर लेते हैं चॉप। तो यहाँ पे मैंने लहसुन लिया है, प्याज लिया है, इन्हें अच्छे से चॉप कर लेते हैं, लंबे लंबे काट लेते हैं प्याज को। और यहाँ सारा मैंने चॉप कर लिया है गाइस। यहाँ मैंने कड़ी लीव्स ली हैं साथ में एंड देख सकते हो आप गाइस यहाँ पे मैंने सारा जो चॉप है वो कर लिया है। अब यहाँ पकौड़ों की तैयारी करते हैं। तो यहाँ इस सबसे पहले मैं ले रही हूँ बेसन। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं बेसन। तो मैं यहाँ पे इतना बेसन ले लूँगी, थोड़ा सा इसमें और ऐड करूँगी। तो या गाइस मैंने यहाँ पे जो है अपना बेसन ले लिया है। इसमें डाल रही हूँ नमक, जीरा और इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला और गाइस इसमें हम साथ ही में डाल लेंगे धनिया पाउडर। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से सब कुछ डालिए और इसे थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे इसमें, ज़्यादा नहीं डालनी है। पानी डाल के इसका अच्छे से घोल रेडी कर ले पकौड़े बनाने के लिए। इसमें आप चाहे तो आलू प्याज जो आपने डालना है वो डाल सकते हैं, मैं बिल्कुल सिंपल बनाती हूँ। तो ये रेडी है गाइस। यहाँ मैंने तेल जो है चढ़ा दिया है और ये बिल्कुल गर्म हो गया है इस टाइम पे। ये देखिए मैं थोड़ा सा डाल के चेक किया है तो ये रेडी है गाइस। तो अब हम इसमें अपने सारे पकौड़े हैं जो डालने स्टार्ट कर देते हैं। तो या गाइस थोड़ी थोड़ी एक चम्मच के हिसाब से मैंने यहाँ पे ये देखिए जो अपने पकौड़े हैं डालने स्टार्ट कर दिए हैं और इसी तरीके से सारे डाल दिए हैं। और इसे हल्का सा बिल्कुल हल्का गोल्डन करना है, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। और सिम जो आपकी गैस है उसी पे हमने इसको पकाना है। और मैंने यहाँ हाई कर दी थी अब, और अब ये बिल्कुल रेडी है, इन्हें निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से हम अपने दोबारा से जो है पकौड़े डाल देंगे और इसी तरीके से हमने अपने सारे पकौड़े हैं जो निकाल लेने हैं। या गाइस, तो ये देखिए कितने अच्छे से ये निकल गए हैं सारे पकौड़े। और अब मैं एक फॉक की हेल्प से इसमें जो है इस तरीके से छेद कर रही हूँ कि जो जब हम इन्हें कढ़ी में डालें तो जो कढ़ी है इनके अंदर एब्जॉर्ब हो जाए अच्छे से। इससे क्या होता है कि जब हमारे जो नहीं भी फूले होते पकौड़े, उसके अंदर भी कढ़ी एब्जॉर्ब हो जाती है अच्छे से। तो ये बहुत tasty लगते हैं, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं इसी तरीके से सारे जो हैं यहाँ पकौड़े, उन्हें फॉक की हेल्प से अच्छे से इनमें हर तरफ से इस तरीके से छेद कर दूँगी। तो यहाँ जो हमारी लस्सी थी गाइस, इसमें नमक ऐड कर रही हूँ यहाँ मैं, और हल्दी ऐड कर रही हूँ, और साथ में हम लेंगे गरम मसाला, और यहाँ ले रही हूँ मैं धनिया पाउडर। तो गाइस इसे कर देते हैं अच्छे से मिक्स। इसे मैंने अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर दिया है और इसे अब ग्राइंड से भी थोड़ा चला लेंगे, थोड़ा मतलब अच्छे से मिक्सअप हो जाए, इसमें गुठलियाँ ना रहें बिल्कुल भी। तो या गाइज़ ये रेडी है। यहाँ सारा चॉपिंग मेरा रेडी है। इसमें मैंने मेथी दाने ऐड किए हैं। यहाँ तेल जो है मैंने गरम कर लिया है। इसमें सबसे पहले मेथी दाना डाल देते हैं। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे जीरा, और इसमें साथ ही में सूखी लाल मिर्च डाल सकते हैं, आप चाहे तो ना भी डालिए, बट मैं डालती हूँ। करी लीव्स डाल दिए मैंने यहाँ पे और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये थोड़ा चटकते हैं तो ध्यान से। अब इसमें लहसुन डाल देंगे हम और इसे भी हिला लेंगे, हल्का गोल्डन करेंगे। तो या गाइस देख सकते हो ये गोल्डन होना स्टार्ट हो गए हैं। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे, चॉप किए हुए प्याज आप लंबे ही काटिए गाइस। और मैंने यहाँ पे सारे जो हैं अपने प्याज डाल दिए हैं, इन्हें भी मिक्स कर दूँगी मैं इसमें और बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें छोड़ दूँगी। तो या गाइस ये देखिए मैं अच्छे से इन्हें हिला लेती हूँ और अब जब तक गोल्डन ब्राउन हो जाए, यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं गाइस। अब इसमें मैं टमाटो भी ऐड कर दूँगी। तो यहाँ मैंने सारे अपने टमाटर जो हैं डाल दिए हैं।
अब इन्हें भी पाँच मिनट तक हम चलाएँगे। अच्छे से ये भून ना जाए जब तक, तब तक। तो यहाँ गाइस पाँच मिनट हो गए थे, ये सारे जो अच्छे से भून गए हैं, आप देख सकते हो कितना रेड रेड ये लग रहा है अच्छा लग रहा है, कलर आ गया है। अब इसमें हम रेड चिली पाउडर ऐड कर दी है मैंने और इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। सो गाइस इसमें अब जो हमारी लस्सी है ये ऐड कर देते हैं अपनी सारी लस्सी। और ये देखिए अब हमें इसे सिम आँच पे या हाई आँच पे एकदम से चलाना है। हाई पे चलाइए आप, जल्दी हो जाएगा। और लगातार चलाते रहिए जब तक इसका वन बॉयल ना आ जाए। फिर क्या होगा, हमारी लस्सी जो है कड़ी वो फटेगी नहीं। तो यहाँ गाइस मेरा जो बॉयल है वो आना स्टार्ट हो गया है। और ये देखिए आप लगातार चलाते जाइए इसे। मेरा तो बॉयल आ गया था इसलिए मैंने यहाँ पे बंद कर दिए थोड़ी चलानी। तो जब तक वन बॉयल ना आ जाए इसे अच्छे से चलाइए, उसके बाद आप इसे छोड़ सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हो आप जो है बॉयल बिल्कुल आ रहा है हल्का हल्का, और अभी ये बिल्कुल अच्छे से आएगा बॉयल थोड़ी देर बाद। ये देखिए आप देख सकते हो बॉयल अच्छे से आना स्टार्ट हो गया है। एंड अब हम इसे 20-25 मिनट तक सेम आंच पे छोड़ देंगे। ये अच्छे से जो है इसका उबाल आ जाएगा तो थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो या गाइस अब हम इसे 20 से 25 मिनट तक छोड़ देंगे। और यहाँ मैंने साथ ही में राइस चढ़ा दिए हैं, ज़ीरा राइस। इसमें मैंने देसी घी डाला है, इससे टेस्ट इसका बढ़ जाता है। और ये भी साथ में बन जाएंगे। और ये देखिए हमारी जो कढ़ी है वो कितनी गाढ़ी हो गई है। इसे 20 मिनट हो गए थे गाइस, तो आप देख सकते हो कितनी गाढ़ी हो गई है, अच्छी लग रही है बहुत ज़्यादा। जैसी परफेक्ट ये बननी चाहिए थी वैसी ही परफेक्ट बनी है गाइस। तो अब हम इसमें पकौड़े ऐड कर देंगे अपने। तो यहाँ मैंने अपने पकौड़े लिए हैं और इसमें इसमें डाल देते हैं। तो मैंने अपने सारे पकौड़े हैं जो इसमें ऐड कर दिए हैं गाइस। अब इसे अच्छे से मिक्सअप कर देंगे और थोड़ी देर के लिए कढ़ी में जो है पाँच से दस मिनट तक इसमें छोड़ देंगे और गैस का फ्लेम जो है सिम कर देंगे। तो या गाइस यहाँ हमारे राइस भी हैं जो बन रहे हैं, इसे भी हिला लेते हैं। और कढ़ी हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। ये देखिए कितनी अच्छी कढ़ी बनी है हमारी। और राइस भी हमारे रेडी हैं गाइस और कढ़ी भी रेडी है, इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ मैंने सर्व कर लिया है, आप भी खा लीजिए। और please like share and subscribe video को ज़रूर कीजिएगा। Bye guys.